दिल्ली शराब नीति घोटाले की जांच को लेकर प्रवर्तन निदेशालय द्वारा भेजे जा रहे समन को गैर कानूनी बताते हुए सीएम अरविंद केजरीवाल ने पिछले दिनों दिल्ली हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया और याचिका दाखिल की, जिस पर हाईकोर्ट ने आज बीस मार्च को सुनवाई की, जिसमें सीएम केजरीवाल की तरफ से पेश हुए सीनियर वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कोर्ट से गिरफ्तारी से राहत देने यानी अरेस्ट प्रोटेक्शन की डिमांड की। सिंघवी ने कहा कि इस मामले में सीएम केजरीवाल को किसी भी प्रकार की गिरफ्तारी की जरूरत नहीं है और उन्हें अरेस्ट से राहत दी जानी चाहिए। इसके विरुद्ध ईडी के वकील A S G S B Raju ने कहा कि केजरीवाल की याचिका सुनवाई योग्य नहीं है, जिसके बाद कोर्ट ने ईडी को नोटिस जारी किया और उन्हें दो हफ्तों के भीतर जवाब पेश करने के निर्देश दिए। इस मामले में ईडी अब तक अरविंद केजरीवाल को नौ समन जारी कर चुकी है, लेकिन kejriwal ईडी के समन को गैर कानूनी बता रहे हैं। kejriwal क्यों ईडी के सामने पेश नहीं हो रहे? क्या उन्हें किसी बात का डर है? इसके पीछे की क्या वजह है? आइए जानते हैं। दरअसल आज सुनवाई के दौरान kejriwal की ओर से पेश वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने दलील दी कि kejriwal कानून से नहीं भाग रहे हैं, वो पूछताछ के लिए ईडी के सामने पेश होने को तैयार हैं, लेकिन उन्हें गिरफ्तारी का डर है। सिंघवी ने कहा कि ईडी ने ये साफ नहीं किया है कि उन्हें किस हैसियत से बुलाया जा रहा है, उन्हें आरोपी के तौर पर बुलाया जा रहा है या गवाह के तौर पर। इस पर कोर्ट ने कहा कि अगर kejriwal समन पर पेश होते हैं तो ही उन्हें पता चल सकता है कि ईडी इस मामले में उनकी भूमिका को किस रूप में देख रही है। kejriwal भी देश के नागरिक ही हैं। एक जांच एजेंसी उनके नाम से समन जारी कर पूछताछ के लिए बुला रही है। एजेंसी के सामने पेश होने में क्या दिक्कत है? इस मामले में अब आप और बीजेपी आमने सामने आ गई है। हाल ही में बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने सीएम kejriwal पर निशाना साधते हुए कहा कि kejriwal नौ समन पर अट्ठारह बहाने लगा रही है, दिन रात प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले ईडी के समन से भाग रहे हैं। संबित पात्रा ने अरविंद केजरीवाल को एक सलाह भी दी है कि वो बेल को राहत समझने की कोशिश तो बिल्कुल ना करें।
आप जांच कराइए ना, किसने रोका है? दूध का दूध पानी कराइए ना। वो लोग जो हर दिन शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दूसरों के खिलाफ इल्जाम लगाते थे और ये कहते थे कि आप जांच कराइए और जांच करने के बाद चुनावी मैदान में उतरिए, आज वो लोग समन से भाग रहे हैं। आप याद करिए, जब पहला समन आया था तो बहाना क्या था? दिवाली है। जब दूसरा समन आया तो बहाना क्या था? गवर्नेंस महत्वपूर्ण है। तीसरा समन आया था तो बहाना क्या था? मैं विपश्यना करने गया हूं। चौथा समन आया तो बहाना क्या था? असेंबली चल रही है। पांचवा समन आया तो बहाना क्या था? मध्य प्रदेश में चुनाव चल रहे हैं, मैं कैसे आ जाऊं जी, मुझे तो भाषण करना है। नौ समन अठारह बहाने, मगर ये बहाने चलने वाले नहीं है। कल से टेक्निकल बहाने दिए जा रहे हैं।
दरअसल ईडी पिछले साल से लगातार कुछ दिनों से अरविंद kejriwal को समन भेज रही है, लेकिन kejriwal ईडी के सामने पेश नहीं हो रहे हैं। ईडी का कहना है कि वो शराब नीति घोटाले मामले में अरविंद kejriwal से पूछताछ करना चाहती है। वहीं आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं का कहना है कि ईडी सीएम kejriwal को गिरफ्तार करना चाहती है। आप नेताओं ने तो यहां तक आरोप लगाए हैं कि